जय नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Army के ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे, मस्त होंगे, अपनी जोरों से तैयारी कर रहे होंगे। तो कल की तरह आज ही हम एक नया छोटा सा कॉन्सेप्ट लेके आए हैं। डेली अपने एक कॉन्सेप्ट क्लास रहेगी, उस पर प्रैक्टिस क्वेश्चन रहेगा और ये सिंप्लीफिकेशन का ही कॉन्सेप्ट है। ये आपके सामने कॉन्सेप्ट दिख रहा है। कल वाले में और इसमें आज वाले में थोड़ा सा फर्क है, कोई समझ पा रहा है तो बहुत अच्छी बात है। अगर कल वाली क्लास जिसने नहीं देखी है उसको ये कॉन्सेप्ट समझने में थोड़ी सी मुश्किल होगी, ज़्यादा मुश्किल तो नहीं होगा। बट मैं एक बार आपको कल वाला कॉन्सेप्ट याद दिलाना चाहूँ तो कल वाला अपना जो कॉन्सेप्ट था वो इस प्रकार का था। किस टाइप से? इस टाइप से था। सिर्फ हमने इतना इतना समझा था कि एक इस टाइप से आ जाए, एक इस टाइप से आ जाए तो सर इसका आंसर क्या होता है, ये हमने कल सीखा था। बीच में कोई चिन्ह नहीं था, एक चीज अनंत तक चल रही थी, उसका आंसर तो सर एक खुद ही होता है, जो यहां लिखा रहता है वो खुद नंबर होता है। और दूसरे का आंसर क्या था सर, ए एक टू की पावर एन माइनस वन बटा टू की पावर एन। ये हमारा कल का कॉन्सेप्ट था, उसका पूरा आंसर था और कैसे हुआ ये आपको कल की वीडियो देखनी पड़ेगी। तो आज हमारे और कल वाले में थोड़ा सा डिफरेंस ये दिख रहा है कि इसमें सब की सब क्या है, गुणा में है, जबकि आज वाले में संख्या कभी प्लस में आ सकती, कोई जरूरी थोड़ी कि गुणा में ही आए, कभी माइनस में आ सकती है। तो प्लस और माइनस वालों का आंसर क्या होगा, जब ये चीजें अनंत तक चलेगी, क्वेश्चन में इसमें ऐसा नहीं है कि रुकने वाली, ये चीजें अनंत तक चलेगी, तो इसका आंसर क्या होता है, फोर ए प्लस वन, उसके ऊपर under root plus one by two. ये आपके सामने माइनस वाली हो तब यहां माइनस का वन कर लेते हैं और प्लस वाली हो तब यहां प्लस का वन कर लेते हैं। ये कैसे बनी ये आज की क्लास में हम सीखेंगे। क्या सीखेंगे हम, ये आज की क्लास में ही सीखेंगे। तो कैसे बनती आपके सामने, अगर मैं सबसे पहले प्लस वाली चीजें लूं जो आपके सामने दिख रही है ऊपर कॉर्नर में प्लस वाली चीजें दिख रही है। मैंने कल एक आपको चीज सिखाई थी, मैंने ये चीज सिखाई थी, क्या सिखाया था, मैंने कहा था आपसे कि अगर हम एक पद को क्या करें, गायब कर ले, तो ये चीज वापिस अनंत तक चल रही कि नहीं चल रही, अनंत तक चल रही तो एक पद हम यहां वापिस इसी टाइप में लिख सकते हैं, क्योंकि अनंत तक चल रही तो अनंत बार लिख सकते हैं। तो एक टब वापिस लिखेंगे तो ये वही चीज वापिस बन जाएगी। एक क्या समझाया था आपको कि समंदर में से एक बाल्टी निकालने से उसका कुछ फर्क नहीं पड़ता है, वो चीज वैसी की वैसी रहती। तो एक पद निकालेंगे अनंत तक में से तो इसमें कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या करेंगे, सबसे पहले अगर मैं इसको x मान लूं, इसको x मान लूं, अब मैं एक पद निकाल दूं, एक पद निकाल दूं, पूरे को x मानना है और इसमें एक पद निकाल दूं तो भी वापस पूरे का पूरा जैसा दिख रहा है, तो इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं सर, इसकी जगह जैसा वापस बनेगा तो हम इसकी जगह क्या रख सकते हैं सर, हम इसकी जगह x रख सकते हैं, तो वन प्लस एक्स आ जाएगा। और इस साइड आपको पता है x है ही, क्यों है, क्योंकि सर इसको x कैसे लिख दिया, क्योंकि ये पूरा का पूरा इस टाइप में ही वापस आ जाएगा, क्योंकि एक बाल्टी निकालने से कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो x ही रहेगा। अब फिर हम क्या करेंगे सर, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो इस साइड आ जाएगा सर वन प्लस एक्स आ जाएगा और इस साइड क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, इस साइड आ जाएगा। अब मैं सभी पदों को एक तरफ लेके जाता हूं, एक्स स्क्वायर की तरफ लेके जाता हूं, तो वहां क्या आ जाएगा सर, माइनस का एक्स हो जाएगा और माइनस का भी ए हो जाएगा और बराबर जीरो आ जाएगा। अब ये क्या बन गई, ये सर द्विघात समीकरण बन गई। आपने सर हमारे सामने द्विघात समीकरण बन-, बना दी और द्विघात समीकरण का मैं अगर आपको यहाँ सॉल्यूशन बताऊं, इस साइड सॉल्यूशन बताने का प्रयास करूंगा, समझना द्विघात समीकरण का सॉल्यूशन क्या होता है, ए एक्स स्क्वायर इस प्रकार अपनी दी समीकरण होती है, बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो हो तो एक्स की वैल्यू क्या होती है, श्रीधराचार्य सूत्र से बतानी होती है। यहां सीधी श्री-, श्रीधराचार्य सूत्र क्या होता है सर, एक्स बराबर होता है minus B plus minus under root B square plus four A C बट्टा क्या होता है सर, टू होता है। ये हमारे एक्स की वैल्यू होती है, किसकी वैल्यू होती है सर, ये हमारे एक्स की वैल्यू होती है, minus B plus minus under root. अब इसमें देखो, अब इसमें देखो, यहां देखनी है हमें किसकी वैल्यू देखनी है, ए एक्स के साथ आता उसे ए मानते हैं, बी एक्स, एक्स स्क्वायर के साथ आता उसे ए मानते हैं, एक्स के साथ आता उसे बी मानते हैं और सी ये होता है। तो हमें ए बी सी की वैल्यू देखनी है। तो यहाँ ए की वैल्यू आप देखना चाहो तो यहाँ ए की वैल्यू क्या है, यहाँ ए की वैल्यू आपके है वन, एक्स के स्क्वायर के साथ क्या है सिर्फ वन है। बी की वैल्यू क्या है सर, यहाँ बी की वैल्यू माइनस वन है और सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू माइनस ए है। अगर ये तो इसकी वैल्यू है, अब हम इसमें वैल्यू रखेंगे, किसमें, इसमें वैल्यू रखेंगे, किसकी वैल्यू रखेंगे, वो वैल्यू रखेंगे, तो हमें इस द्विघात समीकरण का सॉल्यूशन मिलेगा। जब इसमें आप वैल्यू रख दो, x बराबर क्या आ जाएगा सर, x बराबर अगर हम यहाँ माइनस बी, माइनस का b लेना है और b की वैल्यू कितनी है माइनस, और b की वैल्यू कितनी है सर माइनस का वन है, प्लस माइनस, अब अंडर रूट ले लो और माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा सर, वन आ जाएगा, और प्लस फोर ए सी है, क्या है प्लस फोर ए सी है, है कि नहीं है, प्लस फोर ए सी है, जिसमें ए क्या है वन है और सी क्या है, ए की वैल्यू क्या है, मैं आपसे समझाना चाहूं तो ए की वैल्यू क्या है सर वन है और सी की वैल्यू क्या है सर माइनस का ए। हल्का सा हम इस साइड को थोड़ा सा छोटा करें और इस साइड ले समझने का प्रयास करें। ये क्या है सर, इस टाइप से दे रखा है।
B square minus four A C होता है। सॉरी, इसमें आपने छोटी सी मिस्टेक कर ली, कहाँ कर ली, ये यहाँ कर ली। यहाँ क्या होता है, B square minus four A C होता है, B square minus four A C होता है। यहाँ पे विविक्तिकर आप लेते हो, इससे विविक्तिकर बोला जाता है सिर्फ इतनी इतने को। श्रीधराचार्य में विविक्तिकर का मान क्या होता है, B square minus four A C होता है। तो यहाँ अगर हम क्या करेंगे, यहाँ भी सर माइनस आएगा, कहाँ माइनस आएगा, यहाँ भी माइनस आएगा, यहाँ माइनस आएगा तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा माइनस का, और अंडर रूट बटे में क्या आएगा सर, यहाँ टू ए होता है, ये भी यहाँ हमने आधा लिख दिया। यहाँ क्या होता है सर, बटे में टू ए होता है, तो ए की वैल्यू क्या है सर, ए की वैल्यू वन है। अब हमारी एक्स की वैल्यू यहां से देखो तो सर यहां तो हो जाएगा प्लस का वन प्लस माइनस, यहाँ अंडर रूट निकालेंगे तो ये क्या है, माइनस से माइनस गुणा होके सर क्या हो जाएगा, वन प्लस फोर ए हो जाएगा, और बट्टे में क्या रहेगा सर, टू रहेगा। अब हमें क्या करना है, अब अगर एक यहां रखोगे, यहां अगर आप प्लस ना लेकर माइनस लोगे तो आप देखो फोर ए का क्या होगा, कोई भी हो अगर दो तो होगा मिनिमम, दो प्लस वन है मतलब तीन प्लस कुछ भी आए, यहाँ अगर मिनिमम अगर माने तो तीन तो आएगा, तीन से ज्यादा कितना भी आ सकता है। जब एक में से तीन घटाओगे तो हमारा जो आंसर आएगा क्या आएगा, माइनस आएगा। और इस चीज का हम माइनस आंसर ले लेंगे, प्लस लेना है तो हमें ये चीज क्या लेनी पड़ेगी, माइनस को लेना ही नहीं, सिर्फ प्लस को लेना है। और प्लस को कैसे लेंगे, ये आ जाएगा हमारे रूट वाली को इस साइड लिख लीजिए, फोर ए प्लस वन लिख लीजिए, और यहाँ क्या कर लीजिए सर, प्लस का कर लीजिए। इस चीज को क्या करना है, माइनस का ना लेकर प्लस का लेना, ये हमारा क्या हो जाएगा, इसका x की वैल्यू आ जाएगी। किसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, x की वैल्यू ये आ जाएगी। क्या आई सर, हमारे पास x की वैल्यू ये आ गई, और यही x की वैल्यू है, मतलब x की वैल्यू ये आ गई, तो इस पूरे का मान क्या आ गया सर, हमारे पास ये आ गया। ये पूरा पूरा अगर आप इसे श्रीधराचार्य को भी नहीं समझ पाए हो तो इससे बेसिक से समझाने का कोई तरीका है नहीं। इसके साथ आपको मैंने वहां वैल्यू लिख दी। वैल्यू क्या होती है, b की वैल्यू क्या होगी, जो x के साथ होता है वो b की वैल्यू होती है। x के साथ एक है और ये चिन्ह भी लेते हैं, ये चिन्ह प्लस का होगा तो यहाँ b की वैल्यू प्लस की हो जाएगी, ये चिन्ह माइनस का है तो माइनस की हो जाएगी। बाकी कुछ नहीं करना, ये श्रीधराचार्य सूत्र रखा हुआ, इसमें आपको वैल्यू पुट करनी है। और सूत्र ये होता है b minus b plus minus under root b square minus four A C upon two A, ये इसका सूत्र होता है श्रीधराचार्य का। और इसमें आप वैल्यू रखोगे तो ये अपना एक्स की सॉल्यूशन निकालोगे तो एक्स की वैल्यू ये आएगी। पॉजिटिव लेना, नेगेटिव लेना नहीं, क्योंकि नेगेटिव आंसर नहीं हो सकता है। तो एक्स की वैल्यू सर हमारे पास क्या आ गई सर, हमने निकाल लिया। इस साइड हमारे पास जो सर x की वैल्यू आई है, ये अपने तीनों मान है। x की वैल्यू सर हमने निकाली, क्या आई है, बी स्क्वायर, x की वैल्यू क्या आई है आपके सामने, Four a plus one, इसके ऊपर under root plus one by two. ये सर हमारी x की वैल्यू आई है, हमने पूरा निकाल लिया। X बराबर ये है तो मतलब इस पूरे के बराबर का आंसर क्या है, ये इसका आंसर है, ये इसका आंसर होगा। जब प्लस हो तो ये होता है। अब जब हम माइनस वाले पे जाए, पहले पूरे कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, बाद में इस पे प्रैक्टिस करेंगे। अब माइनस वाले जाए तो मैंने क्या कहा था, इसको आप पूरे को x मान लीजिए एक बार। अब x मान लीजिए, तब इस चीज को हटाएंगे, एक बार ये चीज हटाएंगे तो ये वापस सर यहां तो दो पद बचेंगे, पर ये अनंत तक चल रही तो तीसरा पद हम फिर से लिख देंगे, तीन पद लिखते ही ये तो वापस सर वही रूप दिख जाएगा। तो मतलब कि समुद्र में से एक बाल्टी निकालो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। तो इस पूरी चीज के लिए यहां से लेके और अनंत तक के लिए वापस हम सर क्या लिख सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, और ये पहली चीज है वैसी की वैसी पड़ी रहेगी। तो हम क्या करेंगे सर, यहां करेंगे ए माइनस एक्स लिख सकते हैं और इसके बराबर एक्स लिख देंगे। अब दोनों साइड वर्क कर लीजिए, दोनों साइड सर वर्क करेंगे तो वन माइनस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, और इस साइड हम जब करेंगे तो सबको एक तरफ भेज दीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स हो जाएगा। अब एक्स इस साइड जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, माइनस का ए हो जाएगा, बराबर हो जाएगा जीरो। अब सेम फॉर्मूले से यहां अपन श्रीधराचार्य से इसकी वैल्यू निकाल लेते। श्रीधराचार्य का फॉर्मूला क्या कहता है, minus b plus minus b square minus four a c under root by two. अब इसमें आप देखो ए की वैल्यू कितनी है सर, ए की वैल्यू एक है, बी की वैल्यू कितनी है, प्लस का वन है। पिछली बार में माइनस का वन था, इस बार प्लस का वन है। तो यहां क्या हो जाएगा सर, यहां हमारा जो आंसर आएगा ये हमारी x की वैल्यू आएगी, x बराबर क्या आ जाएगा माइनस वन, x बराबर क्या आएगा हमारा सर, x बराबर आएगा माइनस का one plus minus b square, b a का स्क्वायर करोगे सर क्या रहेगा एक, माइनस फोर ए सी है। अब यहां देख लीजिए माइनस का है फोर और ए सी की वैल्यू आएगी वो भी क्या आएगी माइनस का ए आएगी, और ए की वैल्यू क्या है सर, ए की वैल्यू हमारे सर वन है, ए की वैल्यू क्या है यहाँ वन है, एक्स स्क्वायर के साथ होता है वो ए होता है। तो यहाँ क्या आ जाएगा सर, यहाँ हमारा वो होके क्या हो जाएगा, मैं अगर लिखना चाहूँ एक बार लिख के समझा दूं, माइनस फोर, ए की वैल्यू क्या है सर वन है, और सी की वैल्यू क्या है माइनस का ए है। ये इस प्रकार है, ये इस प्रकार है, और इसके बट्टे में क्या है सर टू ए है, क्या है टू ए, ए की वैल्यू कितनी है सर ए है। मैं ए बार बार लिख नहीं पा रहा हूं, क्यों नहीं लिख पा रहा हूं, क्योंकि यहां इस क्वेश्चन में इसकी वैल्यू वन आ रही इसलिए। अब या x बराबर क्या करोगे सर, यहां हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा सर माइनस का one plus minus under root, और ये वन रहेगा, और ये माइनस और माइनस गुणा होके सर क्या हो जाएगा प्लस का फोर ए हो जाएगा, और बट्टे में क्या रहेगा टू रहेगा। अब हमें सर आपने कहा था कि पॉजिटिव का आंसर लेने के लिए हमें सर ये जो विविक्ति कर है ये माइनस का नहीं लेंगे प्लस का लेंगे। तो x बराबर क्या आ जाएगा sir four a plus one होगा, आगे ले लेंगे इसको, और ये चीज क्या आई है सर ये इस साइड वाला क्या आया सर, ये माइनस का आया तो माइनस वन कर लेंगे और बटे में टू कर लेंगे। क्या कर लेंगे, बटे में टू कर लेंगे। X बराबर हमारी ये वैल्यू आ गई। यहाँ सर a की वैल्यू अगर मैं लिखना चाहूँ a, b की वैल्यू भी वन और c की वैल्यू क्या है, माइनस का a है। ये इसकी तीनों वैल्यू है। अब मैं x बराबर यहाँ लिखना चाहूँ तो हमारा क्या आया है, आप कहोगे सर क्या आया है, four a plus one under root minus upon two हमारा ये हमने इस साइड से x की वैल्यू निकाली है। ये इसका पूरा का x है क्या, x तो सर ये है, पूरा x ही है, तो ये हमारे बराबर आंसर आ गया। इसके अलावा इसमें कुछ है नहीं। ये समझ पाए कि नहीं समझ पाए? इसमें ये देखना, ये सिर्फ जब माइनस हो तो इसमें माइनस का वन कर लेते हैं और जब प्लस हो तो यहाँ ये प्लस का वन कर लेते हैं, बाकी पूरी चीज सेम रहती है। और पूरी चीज आती कैसे वो आप देख लेना। अब जब इसमें आप पीछे जाओगे ये देखोगे यहाँ माइनस का बी लिया था और माइनस माइनस हो गई, ये चीज प्लस की हो गई थी। या घटता क्यों है, यहाँ जुड़ता है और वहां घटता क्यों है। यहाँ देखोगे तो आपका यहाँ प्लस हो गया था, इस साइड देखोगे तो ये पहले से ही प्लस की थी और हमें माइनस बी लेना होता है, तो इस प्लस वाली चीज को ये बी क्या कर देता है, माइनस बी नेगेटिव कर देता है और नेगेटिव करता है तो ये लास्ट तक नेगेटिव रहता है। अब इस पे हम क्वेश्चन करेंगे, बेसिक चीज जो सूत्र होता है वो आपको याद रखना होता है, आता कैसे वो मैंने बता दिया। ये मेन था जो हमें ये दिख रहा है ना, ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कॉपी में लिख लीजिए और इस चीज को लिख लीजिए। किस चीज को, इस चीज को पूरी को लिख लीजिए, ये पूरी चीज लिख लीजिए और ये भी पूरी चीज आप लिख लीजिए। अब हम जब आगे बढ़ेंगे, किस चीज को आगे हम कहां बढ़ेंगे, हमें अगर आपको इस साइड दे दे, किस साइड दे दे सर, हमें एक बार x बराबर ये दे दे पूरी, क्या दे दे, प्लस वाली चीज दे दे x बराबर, और y बराबर हमें क्या दे दे सर, y बराबर माइनस वाली चीज दे दे, और ये जो हमारा a है ना ये हमारा सेम रहे। फिर हमसे पूछ ले कि x में से y घटा लो, इस पूरे में से इसको घटाओ क्या मान आएगा। और आपको पता है प्लस वाले का मान क्या होता है, फोर ए प्लस का अंडर रूट लगा के इस टाइप का ये होता है, और y की वैल्यू क्या होती है सर, ये होती है। अब इन दोनों को जब माइनस करोगे, x माइनस वाई करोगे तो ये तो माइनस करोगे नहीं, इसका जो सूत्र होता है उसको माइनस करोगे तो इसका आंसर x माइनस वाई बराबर क्या आएगा सर, डायरेक्ट आपको याद रखना है, x माइनस वाई बराबर वन होगा, x प्लस वाई बराबर क्या होगा, फोर ए प्लस वन के ऊपर अंडर रूट लगाओ और x इंटू वाई पूछ ले तो सिर्फ क्या होगा, ए होगा। इस पे कैसे क्वेश्चन आएंगे वो क्वेश्चन से हम ज्यादा समझेंगे, बट यहाँ एक बार समझा दूं कि x माइनस वाई बराबर सर वन कैसे होगा। अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो आप समझने का प्रयास करना। जब हम इसको लिखेंगे, किसको, फोर ए प्लस वन को, और यहाँ क्या है सर, प्लस का वन बाई टू माइनस करोगे फोर ए प्लस वन और माइनस वन को।
ये माइनस करोगे तो नीचे क्या है सर, हर समान है, तो हम सर इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम दो आएगा, ऊपर जो चीजें हैं वही रहेगी। जब ऊपर वाली चीजें माइनस, ये सबको माइनस करेंगे तो ऊपर क्या बनेगा sir, four A plus one, एक बार मैं लिख के दे देता हूँ, प्लस वन, जब माइनस करेंगे तो ये भी क्या चीज हो जाएगी सर, ये हमारा माइनस का हो जाएगा फोर ए प्लस वन, और इस साइड भी अंदर भी माइनस, इस इससे भी गुणा होगा और अगले पद से भी गुणा होगा, दोनों पद से गुणा होगा तो ये माइनस माइनस की क्या हो जाएगी, ये प्लस की हो जाएगी, और नीचे क्या रहेगा, टू रहेगा। अब ये चीज है ना, ये पूरी चीज इससे कट जाएगी और ये प्लस का वन और ये प्लस का वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और टू बटा टू करेंगे तो डायरेक्ट क्या आंसर बचेगा, एक बचेगा। और हमें सिर्फ ये डायरेक्ट क्या रहा याद रख लेना है, इसको जब सॉल्यूशन निकालोगे इस टाइप से सॉल्यूशन करते डायरेक्ट एक आंसर कैसे आता वो आ जाएगा, इस टाइप से करोगे तो। ये आपको इतना भी जोड़ बाकी गुणा भाग नहीं आता है तो आपको कम से कम बेसिक आपको मजबूत करना पड़ेगा। इन चीजों को समझाऊंगा तो फिर मेन कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं पाएंगे। अगर हमें x प्लस वाई करेंगे तो x प्लस वाई करेंगे, प्लस का करेंगे तब ये माइनस माइनस का वन है और ये प्लस का वन है, एक दूसरे को काट देंगे और ये हमारे पास बच जाएगा। क्या बच जाएगा, ये हमारे पास ऐसे बचेगा, ये बचेगा two four a plus one, ये ये four a plus one, four a plus one जुड़ के क्या बन जाएगी, two four a plus one बन जाएगा, और वो जो बचेगा दो बचेगा, दो से दो कट जाएगा और फिर हमारे सिर्फ पास फोर ए प्लस वन बचेगा। ये पूरा आप जब इसको करोगे तब हो जाएगा। एक्स इंटू वाई करोगे, क्या करोगे, जब एक्स इंटू वाई करोगे तो आपके पास बनेगा क्या, एक्स इंटू वाई कर लो, जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपके सामने क्या दिख रहा है, आपके सामने क्या दिख रहा है, a square minus b, a a plus b और ए माइनस का रूप दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। आप इस टाइप को, ये इस चीज को देखो और ये देखो, a plus a plus b a minus b दिख रहा है, तो सर इसका आंसर क्या होगा, a square minus b square हो जाएगा, और ए स्क्वायर इस जब इसका स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा फोर ए प्लस वन हो जाएगा, ये माइनस का वन हो जाएगा। जब इसको खोल के करेंगे तो ये आंसर आएगा, नीचे सर चार पहले से ही है, क्यों दो इंटू दो चार हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, इसका जब स्क्वायर करके खोल के करोगे तो ये कैंसिल करने किस प्रकार होगा मैं आपको समझा दूं। ये फोर ए प्लस वन रहेगा यहाँ और यहाँ माइनस का रहेगा, और नीचे हम क्या करेंगे सर फोर लिखेंगे, ये इससे इससे कट जाएगा, ये फोर से फोर कट जाएगा, सिर्फ हमारा ए आंसर रहेगा। इस चीज को अगर किसी को नहीं समझ में आ रही तो वो अपने आप से कम से कम इनमें वैल्यू पुट करके एक्स और वाई की वैल्यू पुट के एक्स और वाई की वैल्यू दे रखी आराम से कर लेगा। हमें मेजर कॉन्सेप्ट समझना था वो समझ लिया, और इस चीज को याद रखना, किस चीज को, ये चीज याद रखनी हो, x minus y, x minus y पूछ ले तब तो हमारा सर वन होगा, एक्स प्लस वाई पूछ ले तो फोर ए प्लस वन के ऊपर अंडर रूट होगा, एक्स वाई पूछ ले तो ए होगा। जब इस टाइप का दे रखा हो, किस टाइप का, इस टाइप का दे रखा हो, ये चीजें होती है, और होता कैसे वो भी मैंने समझा दिया। अब हम आगे बढ़ेंगे, आगे कैसे बढ़ेंगे, अब हम क्वेश्चन पे जाएंगे, क्वेश्चन पे जाएंगे। सर हमें प्लस प्लस वाला का आंसर सर हमें पता है क्या होता है, सर प्लस वाले का आंसर होता है four a plus one under root plus one by two, ये हमारा प्लस वाले का क्या होता है।
आंसर होता है। आंसर होता है कि नहीं होता। अब इसमें आप वैल्यू रखो, ए की वैल्यू कितनी है सर? बारह, और बारह चौक क्या हो जाएगा? अड़तालीस, अड़तालीस प्लस वन एक हो जाएगा, गुण पचास, गुण पचास का अंडर रूट कितना होगा सर? सात प्लस वन बाई टू करेंगे तो सर इसका आंसर आएगा चार। सूत्र की आप पूरी वैल्यू रख दीजिए, ये आपके आंसर आने वाला है। अब एक ही जगह आप क्या रखना है, बारह रखना, बारह को चार से मल्टीप्लाई करोगे अड़तालीस होता है, और अड़तालीस में एक जोड़ोगे गुण पचास बनेगा, और गुण पचास का जब अंडर रूट लोगे तो ऑटोमेटिक सात बनेगा। अगर आपको ये चीज भी आप अगर इतनी स्टेप आप दिमाग में नहीं कर सकते तो आप कंपटीशन की तैयारी छोड़ दीजिए, इससे आसान कोई तरीका नहीं है हमारे पास। अब जब इसका एक तरीका तो ये है सर, सूत्र से किसी भी संख्या का निकाल देंगे। अगर कभी कभी ऐसा दिखे तो इस चीज का क्या करना, जो यहाँ पे आपको बारह दिखे, बारह के दो ऐसे टुकड़े कीजिए कि उनके बीच में अंतर, अंतर होना वो एक होना चाहिए। जैसे तीन गुणा चार कर लो, अब तीन गुणा चार को ऐसी दो टुकड़े कर दीजिए, उनको आपस में मल्टीप्लाई करें तो बारह आना चाहिए। ये शॉर्ट ट्रिक है, आपको कहीं ना कहीं आपको शॉर्ट ट्रिक आपने देख ली होगी, तो शॉर्ट ट्रिक कहां फेल होती वो मैं बताऊंगा। फेल कहां होती वो आपको दो शॉर्ट ट्रिक वाले क्वेश्चन करा देते और कहते कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। शॉर्ट ट्रिक भी फेल कहां होती वो मैं आपको आज बताऊंगा। बारह को जब हम तीन गुणा चार में तो ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ना है कि जिनका मल्टीप्लाई करे तो, तो वापिस वो संख्या आनी चाहिए, और जिनका अंतर करे, चार में से तीन को करे तो अंतर हमेशा एक आना चाहिए। ये इनका मेजर कॉन्सेप्ट हो तब तो ये ट्रिक फॉलो होगी, अन्यथा ये ट्रिक फॉलो नहीं होगी। अगर बीच में प्लस का दे रखा है तो बड़ा वाला आंसर होता है, और जिस बीच में माइनस दे रखा हो तो हमारा छोटा वाला आंसर हो जाता है। हमने देखा यहाँ फोर प्राप्त हो रहा है और इस सॉल्यूशन से भी हमें सूत्र से भी फोर प्राप्त हो रहा है। अब मैं आगे बढ़ूं, अगला क्वेश्चन लूं। वहां आपने क्या देखा था पीछे सर, पीछे हमने देखा था बारह प्लस बारह अंडर रूट बारह प्लस इस टाइप था। अब अगर हमने देखे ये तो सर माइनस का है, तो एक सूत्र से निकालो तो सूत्र इसका क्या होता है, फोर ए प्लस वन तो होता ही है सर। और अब क्या होता है सर, माइनस होता, एक, एक को क्या कर लेते हैं माइनस कर लेते और यहां दो लगा देते। अब ए की वैल्यू क्या है सर, वही है बारह चौक अड़तालीस प्लस वन गुण पचास और गुण पचास का अंडर रूट सात। अब क्या आ जाएगा सर, सात माइनस वन बटा दो हो जाएगा। तो ये क्या होगा सर, छह बटा दो करेंगे तो इसका आंसर सर हमने तीन आएगा। क्या आएगा, तीन आएगा। ये समझने की, अब इसको अगर उस टुकड़ों में तोड़े सर तीन गुणा चार होगा, और सर आपने क्या बोला था प्लस हो तो बड़ा वाला आंसर होता है, माइनस हो तो क्या हो छोटा वाला आंसर होता है। तो सर इस ट्रिक से देखें तो यहां भी तीन हमारा आंसर आ रहा है। तो सर ये माथा फोड़ी क्यों समझा रहे हो, कब से एक घंटे से कर रहे हो? डायरेक्ट इतना ही बता दो कि दो इसको ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ना हो जिनका अंतर हमें क्या करना हो, गुणा करने पर तो संख्या सेम आनी चाहिए और उनका अंतर एक होना चाहिए। तो इनमें से बड़ा वाला आंसर कब होगा, जब जैसे इनके बीच में प्लस का होगा, और छोटा वाला आंसर कब होगा, जब इनके बीच में माइनस का होगा, तब छोटा वाला आंसर होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आपको छप्पन छप्पन दिख रहा है।
अब इसका बताइए सर क्या होगा सर, सात ही आठ छप्पन होता है, सब सात को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो छप्पन आता है, सात गुणा आठ करेंगे इनमें से आंसर कौन सा होगा सर, इसके बीच में प्लस है तो बड़ा वाला आंसर होगा। डायरेक्ट बताना सीख गए सर, इसका आंसर क्या होगा, आठ होगा। अब मैं आगे बताऊं, अब सर इसका बताओ सर, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सर ये आठ गुणा नौ होता है, क्या होता है, आठ गुणा नौ होता है। अब इनमें दोनों में से आंसर कौन सा होगा सर, बीच में माइनस का चिन्ह है तो छोटा वाला आंसर होगा, क्या होगा, छोटे वाला आंसर होगा। इसका आंसर क्या होगा, आठ होगा, ये इसका सही आंसर होगा, नौ नहीं होगा। अब जब आगे बढ़ते हैं, अब आपके सामने दे रखी हो x बराबर इस टाइप से दे रखी हो 20 20 इस प्रकार इस प्रकार 20 20 चल रही हो, एक बार माइनस के साथ चल रही है, एक बार प्लस के साथ चल रही है, अनंत तक चल रही। अगर इसका सूत्र से निकालोगे, सूत्र से नहीं निकाल पा रहे सर, हम 20 को देख रहे हैं तो 20 चार इंटू पांच का मल्टीप्लाई होता है, तो इनके बीच का अंतर भी एक होता है चार और पांच का, और चार और पांच को मल्टीप्लाई करें तो, तो भी सर बीस आता है, तो प्लस का है तो सर हम पांच आंसर ले लेंगे सर, इसका आंसर आएगा पांच, और इसका क्या आ जाएगा सर, इसका आंसर आ जाएगा चार आ जाएगा। अगर आंसर मिल जाए तो आसानी से आप मिला पा रहे हो आंसर। तो अब आपसे पूछ ले कि x माइनस वाई बराबर क्या होगा, तो x माइनस एक्स की वैल्यू सर पांच है, पांच में से चार घटाएंगे तो सर एक आएगा। X प्लस वाई क्या होगा सर, x प्लस वाई क्या होगा, x प्लस वाई करेंगे तो सर हमारा क्या आ जाएगा सर, नाइन आ जाएगा, और x और इंटू वाई करेंगे तो सर क्या आ जाएगा, पांच आ जाएगा। क्या आ जाएगा, पांच आ जाएगा। क्या आ जाएगा, x इंटू वाई करे तो क्या आ जाएगा, इसका पांच आ जाएगा। आंसर आया कि नहीं आया, ये आसान से कर पा रहे हो, कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। बाकी एक बार पीछे वाला आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो पूरे को, कम से कम आप एक बार आपको याद आ जाए ताकि हमने क्या क्या समझा था। इस प्रकार प्लस वाली समझी थी, फिर हमने माइनस वाली समझी थी, फिर हमने कौन सी समझी थी, हमने गुणा वाली समझी थी। इस प्रकार आ जाए कि बीच में गुणा का चिन्ह हो, प्लस का चिन्ह हो, तो इसका आंसर क्या होता है, ये हमने समझी थी। एक चीज हमने यहाँ मिस्टेक फिर कर दी, क्या मिस्टेक कर दी, हमें छोटी सी क्या दिन पूरा ये मल्टीप्लाई का काम करते, दिन पूरा मैथ का काम करते, पूरा दिन इसमें मैथ में जाता है, तो हम क्या छोटी बहुत मल्टीप्लाई भूल जाते हैं। अब x इंटू वाई करेंगे तो हमारा x इंटू वाई करेंगे, x और y क्या वैल्यू सर, पांच इंटू चार करेंगे तो आंसर क्या आएगा सर हमारा बीस आएगा। क्या आएगा, बीस आएगा। आंसर क्या आएगा हमारा सर, बीस आएगा। और ये बाकी चीज आंसर सेम रहेंगे। ऐसा नहीं है कि मुझे चार इंटू पांच का मल्टीप्लाई नहीं आता है, बट क्या मेजर माइनर मिस्टेक हो जाती है, ये इसका आंसर हो जाएगा। सूत्र से याद रखो तो ये होता है। बाकी आपको पता है x माइनस वाई बराबर क्या होता है, आप डायरेक्ट बता सकते हो सर ए होता है। X प्लस वाई बराबर क्या होता है सर, फोर ए।
प्लस वन का अंडर रूट लेना होता है। और ए की वैल्यू कितनी है सर? बीस है। बीस इंटू चार करोगे अस्सी, अस्सी प्लस वन क्या होगा सर? अंडर रूट इक्यासी होगा। और अंडर रूट इक्यासी की वैल्यू क्या होती है सर? नाइन होती है। पॉजिटिव आंसर लेना हमें क्या लेंगे सर? नाइन लेते। और इस मान ज्ञात करके करेंगे तो भी एक्स प्लस वाई का मान क्या आएगा? नाइन आएगा। और इससे सूत्र से कर लेंगे तो भी क्या आएगा? हमारा नाइन आएगा। अब मैं आपको एक्स वाई क्या होता है सर? एक्स वाई बराबर ए होता है और ए की वैल्यू सर कितनी है? बीस है। तो डायरेक्ट बता पा रहे कि नहीं बता पा रहे? अब हम एक नेक्स्ट पर बढ़ते हैं। आपके सामने इस प्रकार दे दे, पांच दे दे। आप बोल रहे थे नहीं कि सर हमें इस ट्रिक बता दी तो हमें क्या जरूरत है। अब आपने क्या क्या कह दिया कि सर हमने इसको सात और आठ में तोड़ा था, प्लस बीच में चिन्ह हो तो बड़ा वाला आंसर हो जाता है, छोड़ माइनस चिन्ह हो तो छोटा वाला आंसर होता हो जाता है। और तोड़ना कैसे कि इन दोनों को ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ने की जो हम तोड़े ना वो संख्या लेना, उनका जब मल्टीप्लाई करें तो वापिस ये संख्या आनी चाहिए और इनके बीच का अंतर क्या आना चाहिए, हमेशा एक आना चाहिए। ये इस प्रकार हमने तोड़ा था। अब मैं आपसे कह दूं आपके सामने पांच आ गए, अब इसका आंसर बताओ। यहां ट्रिक फेल होती, ये आपको कोई नहीं बताएगा, यहां ट्रिक फेल होती। अब इसका आप पांच को किस तोड़ोगे, दो इंटू तीन करोगे, बीच का अंतर तो एक आता, बट यहां आपके छह आता है, तो इसका आप बता नहीं पाओगे। तो हमारे पास सूत्र क्या काम करता है, हमारे पास सूत्र काम करता है फोर ए प्लस वन के ऊपर अंडर रूट, प्लस का चिन्ह है तो प्लस हो जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब ए की वैल्यू आपके सामने कितनी है, ए की वैल्यू सर हमारी पांच है, और तो आप पांच को कर लीजिए, चार इंटू पांच क्या हो जाएगा, बीस, बीस प्लस वन क्या हो जाएगा, अंडर रूट इक्कीस प्लस वन बाई टू इसका आंसर होगा। इसका आंसर क्या होगा, अंडर रूट इक्कीस प्लस वन बाई टू इसका आंसर होगा। इससे ज्यादा इसमें कुछ है नहीं, ट्रिक से इसका पूरा आंसर नहीं आएगा, सिर्फ इतना ही आंसर इसमें आएगा, इससे ज्यादा इसमें आंसर नहीं आएगा। अब आपके सामने नाइन आ गया, क्या आ गया, नाइन आ गया। नाइन को भी ऐसे कोई टुकड़ा नहीं है कि आप उसमें तोड़ पाओ, तीन इंटू तीन होता है नाइन, बाकी नाइन के ऐसे कोई दो टुकड़े नहीं कर पाओगे जिनके बीच का अंतर एक हो और उनको मल्टीप्लाई करे तो आपके क्या नाइन आता हो, ऐसा आपका बिल्कुल भी कभी नहीं हो सकता। तो इसका क्या करेंगे सर, हम इसका सूत्र निकालेंगे। सूत्र आपके क्या होता है, फोर ए प्लस वन होता है और इसको अंडर रूट लगा देंगे और माइनस है तो क्या कर लेंगे सर, माइनस का वन कर लेते और बटा टू लिख लेते हैं। और ए की वैल्यू कितनी आ गई सर, वन आ गई। ए की वैल्यू कितनी है सर, नाइन है, चार इंटू नाइन करेंगे छत्तीस प्लस वन, छत्तीस प्लस वन क्या हो जाएगा, रूट सैंतीस प्लस वन, वन अलग है रूट सैंतीस अलग है, बट्टे टू इसका आंसर हो जाएगा। ये चीज आपको समझने लायक थी, मैं क्लास में बिल्कुल भी बात नहीं करूंगा, कॉन्सेप्ट टू कॉन्सेप्ट चलेंगे और जल्दी से जल्दी पढ़ेंगे। थोड़ी बहुत बेसिक चीजें आपको पहले आनी चाहिए, मेजर चीजें यहाँ समझी जाएगी। और कोई ऐसा लगेगा कि ये बेसिक चीज पहले नहीं सिखाई गई थी बचपन के स्कूलों में, तो मैं आपको बता दूंगा जरूर। बाकी श्रीधराचार्य हमें आठवीं नौवीं दसवीं पूरी श्रीधराचार्य पर ही तो चल रही थी। अब आपके सामने दे दे रूट तीस, उसमें तो क्या सर हमें रूट बीस दिया था, सभी में रूट बीस चल रहा था और तो हमने पता कर लिया, क्या पता कर लिया सर, हमने चार गुणा पांच के रूप में पता कर लिया था कि बीस को इस प्रकार तोड़े कि इनके बीच का अंतर तो सर एक आ रहा है और मल्टीप्लाई करें तो बीस आ रहा है। तो हमने जल्दी से ए माइनस बी सबके आंसर बता दिया। अब मैं आपसे कह दूं कि यहाँ एक्स माइनस वाई का आंसर बताओ, एक्स प्लस वाई का आंसर बताओ, एक्स इसका बताओ, एक्स प्लस का, एक्स प्लस इसका भी आंसर बताओ। एक्स प्लस वाई का आप नहीं बता पा रहे तो मैं आपसे कह दूं x square plus y square का बताओ, इतना बड़ा दे दूं आपसे, और एक्स वाई का आंसर बताओ, तो आप आंसर बता पाते हो कि नहीं बता पाते हो। एक्स माइनस वाई का क्या होता है, आपने पीछे सीखा सर, इसमें से इस संख्या का जब हम सूत्र लिखेंगे और उसको सॉल्यूशन करेंगे, मान रखने की जरूरत नहीं है, सूत्र को ही पूरा पहले सॉल्यूशन करेंगे तो सूत्र में ही एक बचता है, तो इसका आंसर सर एक ही होगा। कैसे होगा वो आपको समझाया हुआ है। फोर ए प्लस वन के ऊपर।